अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक ठाक और बहुत खुश होंगे। तो आजकल जो है वो sale लगी हुई है ये ब्लेस्ड फ्राइडे की और ग्यारह ग्यारह की। तो काफ़ी सारे सभी मोस्टली तकरीबन सभी ब्रांड पे लगी हुई है, लेकिन निशात पे नहीं लगी। तो मैं अभी वैसे देखने जा रही थी और अभी जो है ना वो मैं और साथ टेलर को जो है ना वो ड्रेस स्टिच करने देना था मैंने और मेरी बहन दोनों ने। तो सिर्फ़ शर्ट स्टिच करवाएँगे और ट्राउज़र जो है वो खुद ही स्टिच कर लेंगे। तो वैसे तो मैं खुद ही स्टिच कर लेती हूँ, मुझे मुझे भी स्टिचिंग आती है, लेकिन आजकल जो है ना वो Winter में दिन भी छोटे होते हैं तो इसी वजह से जो है ना वो टाइम ही नहीं मिलता, फिर सीज़न गुजर जाता है और कपड़े स्टिच ही नहीं हुए होते। तो मैंने कहा चलो शर्ट्स जो है ना वो दो मैंने सिलवाई हैं, ट्राउज़र उनके साथ के स्टिच करवा लूँगी। तो यहाँ पर मैं गुल अहमद आई थी, गुल अहमद पे अभी मैं आपको इन पे भी sale लगी है, फोर्टी परसेंट ऑफ़ है। मैंने तो वैसे बेडशीट देखनी थी, लेकिन कुछ ड्रेसेस भी Winter के पड़े हुए थे और साथ समर के भी पड़े हुए थे। तो ये वाला ड्रेस जो है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा हुआ था। इसके साथ शॉल भी थी और ये खद्दर का ड्रेस है ब्लैक, इसके ऊपर ये जो एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है सारी गोल्डन कलर की। तो इसी तरह अगर आप एम्ब्रॉयडरी की बजाय इसके ऊपर इस तरह सिलाइयाँ या लेस वगैरह लगाना चाहते हैं ना तो ये भी लगा सकते हैं। आप इस तरह स्क्रीनशॉट ले लें। तो यहाँ पर देख लें, पैनल्स के ऊपर भी एम्ब्रॉयडरी हुई है और नेक के ऊपर भी हुई है और इसके साथ शॉल भी थी। तो और ये ऑफ़ करके सिर्फ ट्वेंटी सेवन हंड्रेड का टू पीस मिला है, लेकिन इसमें साइज़ का इशू था, ये लार्ज साइज़ है, इसमें साइज़ अवेलेबल नहीं थे। फिर उसके बाद हम लोग जो है वो शनायर पे आ गए। तो यहाँ पर शनायर पे भी sale अभी लगी है, लेकिन शनायर की sale जो है वो ज़्यादा नहीं है, सिर्फ टेन परसेंट ऑफ़ है या फिफ्टीन परसेंट ऑफ़ है, इससे ज़्यादा ऑफ़ नहीं है। तो यहाँ पर ये वाली शर्ट भी मुझे अच्छी लगी थी, इसके ऊपर प्लेन शर्ट है और उसके ऊपर साइडों के ऊपर सिलाइयाँ लगाई हुई हैं। इसके साथ ये ये ड्रेस देख लें, इसकी नेक के ऊपर प्लेन ड्रेस है, नेक के ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई है और साथ लूप्स लगे हुए हैं और स्लीव्स के ऊपर भी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, साथ सिलाइयाँ लगाई हुई हैं। आजकल जो है ना वो शॉल के साथ भी खद्दर के ड्रेस आए हुए हैं और शिफॉन के दुपट्टे के साथ भी। जैसे इसके साथ ये टाई एंड डाई शिफॉन का दुपट्टा है, नेक भी इसकी बड़ी प्यारी बनी हुई है। ये मुझे अच्छा तो लगा था, लेकिन मैंने कहा ऑलरेडी जो ड्रेसेस हैं वो स्टिच कर लेती हूँ और वैसे भी अभी शनायर पे कौन सा इतनी ज़्यादा sale है, सीज़न एंड लगेगी तो फिर मैं कुछ देख लूँगी। और दूसरा जो क्वाड सेट है, इनका अभी तक फ़ैशन है, लास्ट ईयर भी फ़ैशन रहा है, तो ये क्वाड सेट ही था और इसकी भी ये सारे जो रैक है ये क्वाड सेट का है, तो इनके ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं है, नेक के ऊपर डिज़ाइनिंग है, सेम ही साथ ट्राउज़र है सेम कलर का। ये वाला ड्रेस तो मैंने आपको पहले डिटेल से पीछे दिखा दिया है। और इसके साथ साथ मोस्टली जो शनायर के ड्रेसेस होते हैं ना, उनके ऊपर ऐसा इतनी कोई ख़ास डिज़ाइनिंग नहीं होती, लेकिन उनका फैब्रिक बहुत अच्छा होता है और एम्ब्रॉयडरी जो होती है उनका एक जैसा स्टाइल होता है, नेक के ऊपर एम्ब्रॉयडरी है, लेकिन फैब्रिक जो है वो बहुत अच्छा होता है और प्राइस भी तो उसी हिसाब से फिर ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये वाले ये देखें, जैसे आपने पीछे देखा ऑरेंज ये ड्रेस देखा तो उसकी भी नेक की एम्ब्रॉयडरी थी और इसके भी जो है ना वो नेक के ऊपर ही डिज़ाइनिंग है। हाँ दामन के ऊपर भी एम्ब्रॉयडरी होती है, फ्रंट पूरा। अच्छा जो Winter के ड्रेसेस होते हैं ना, उनमें अगर नेक के ऊपर एम्ब्रॉयडरी हो तो वो तो आपके शॉल या जर्सी में कवर हो जाता है, इसलिए Winter में प्रेफर करना ही करें कि जो एम्ब्रॉयडरी या तो फुल ड्रेस के ऊपर फ्रंट के ऊपर हो या फिर दामन वगैरह पे हो, ताकि शो तो हो। और समर में तो होता है ना कि आपका नेक शॉल से कवर नहीं होती तो नेक की डिज़ाइनिंग नज़र आ जाती है। तो मैं तो वैसे ऐसे ही करती हूँ, Winter में जो ड्रेसेस होती हैं मेरी कोशिश होती है कि उनके दामन पे एम्ब्रॉयडरी हो, नेक के भी हो लेकिन साथ दामन पे भी कुछ टच हो, ताकि नज़र तो आए ना कि एम्ब्रॉयडरी ड्रेस पहना हुआ है या फुल ड्रेस जो एम्ब्रॉयडर्ड हो, फ्रंट फुल एम्ब्रॉयडर्ड हो। जैसे यहाँ पर ये देखें, इसके भी नेक के ऊपर प्ले, ये प्लेट्स वगैरह डाले हुए हैं, तो अगर हम शॉल कवर ले लेंगे, शॉल ले लेंगे तो ये तो छुप ही जाएगा ना, और दामन बिल्कुल प्लेन है। तो मैंने फिर इस तरह शनायर के कोई ख़ास ड्रेस मैंने नहीं लिया, मैंने आपको बताया कि मैंने नहीं लिया, सिर्फ मैं देखने गई थी कि किस तरह का है।
The next day.
तो नेक्स्ट डे हो चुका है। तो कल मैं जो है ना वो शनायर से ड्रेसेस नहीं लिए थे, मैं सिर्फ देखने गई थी, मैंने आपको बताया। तो मैं जो है ना वो आज अभी मैं आपको दिखाती हूँ, मेरे जो अनस्टिच ड्रेस पड़े हुए हैं ना वो पहले स्टिच कर लूँ, फिर देखूँगी कि शनायर पे है या नहीं। मैं अभी उनको श्रिंक करके आई हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ। और मैंने शावर लिया तो मैंने आज भी कोऑर्ड सेट पहना हुआ है, ये देख ली, मैंने कहा इसका डिज़ाइन भी आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखें नेक के ऊपर इसके इस तरह डिज़ाइन हुआ हुआ है, ये देखें पट्टियाँ मैंने लगाई हैं दो तीन कलर की इसके ऊपर इस तरह। और इसके साथ फिर बाकी डिज़ाइन ड्रेस जो है ना वो ऑल इसी तरह ही रखा है, ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं की। बस ये जो स्लीव्स है ना, ये देखें स्लीव्स के ऊपर यहाँ पर ये चुनट डाले हुए हैं, प्लेट जो चौड़े वाले प्लेट डाले हुए हैं, ये देखें ऊपर वाली साइड पे क्रीज लाइन पे। और इसके साथ यहाँ पर चाक के ऊपर तीन कलर की पट्टियाँ लगाई हैं मैंने। इसके साथ कलर ये इसके अंदर ये देखें, ये इसके अंदर कलर हैं, ये ग्रीन और रेड। इसी तरह फिर मैंने इसके ऊपर पट्टियाँ लगा दी। ये लाइट वेट खद्दर है तो मैंने कहा अभी ये पहनी जाएगी। दामन इसका इस तरह राउंड है और नीचे जो ट्राउज़र है उसके ऊपर भी यहाँ पर देखें साइड के ऊपर ये प्लेट्स हैं। ये ये वाला ड्रेस मैंने डिटेल से शेयर किया था Tabeen लाइफस्टाइल पे, आप वहाँ से देख सकते हैं। तभी मैंने मशीन में कपड़े डाले हुए थे वो निकालती हूँ और साथ ही मैं जो ड्रेसेस आपको ऊपर फिर फैला के आई हूँ ना श्रिंक करने के लिए वो दिखाती हूँ। ये वाले कपड़े मैंने कल धोए थे तो उनको मैं उतार ले, आज के कपड़े जो है ना वो मैं अभी फैला दूँगी। बाहर तो धूप निकली हुई है तो इधर ही फैला दूँगी ग्रिल के ऊपर, फिर मुझे बार बार सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आना पड़ता है तो बड़ा मुश्किल लगता है। धूप तो अच्छी खासी निकली है, दिल कर रहा है धूप में बैठने को। यहाँ पर मैं आपको ड्रेसेस दिखा दूँ, ये धूप में तो बहुत ज़्यादा कलर आ रहा है इसका।
तो ये ड्रेसेस मैंने श्रिंक करके फैलाए हैं ऊपर धूप में, अभी अनस्टिच हैं। पहले ड्रेस को जो है ना स्टिच करने से पहले श्रिंक करना होता है, तो मैंने इनको श्रिंक करके अभी फैला के गई हूँ। ये जो येलो आपने देखा है ये मैंने लास्ट ईयर लिया था निशात से ऑफ में से। तो ये वाला ड्रेस भी मेरा है, इसके साथ का दुपट्टा नीचे पड़ा हुआ, सिर्फ दुपट्टा मैंने श्रिंक नहीं किया। फिर उसके बाद ये वाली जो शर्ट है ये प्लेन है, इसके साथ जो पीछे आपने ट्राउज़र देखा है चिकन का, वो जो है वो वो मैंने केसरिया से लिया था। और ये वाला ड्रेस मेरी सिस्टर का है, मेरे पास ही पड़ा था, तो मैंने कहा मैं इसको भी श्रिंक कर देती हूँ साथ। ये वाला भी फ़िरोज़ी कलर का जो ड्रेस है ये निशात का है, टू पीस, इनके साथ दुपट्टा नहीं है। तो ये जो है ड्रेस इसकी भी नेक, इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी है फ्रंट के ऊपर, तो वो भी काफ़ी अच्छी एम्ब्रॉयडरी है।
तो जब ड्रेसेस स्टिच होंगे ना तो फिर मैं आपको दिखाऊंगी।
से देख, ये जो साथ वाली हमारी नेबर है ना, उन्होंने बहुत ज़्यादा मुर्ग वगैरह रखे हुए हैं यहाँ पर, इधर इनके ऊपर परिंदे रखे हुए हैं, तो छत पे आए ना तो उनकी आवाज़ें आती रहती हैं।
The next day.
तो कल मैंने इतना ही व्लॉग किया था, ज़्यादा टाइम मार्केट में ही गुजर जाता है। तो घर आकर मैंने कुकिंग तो नहीं की थी, बस कल वाला सालन पड़ा हुआ था वही मैंने खा हमने खा लिया था। तो आज मैं अभी जो है पिज़्ज़ा की बनाने लगी हूँ। पिज़्ज़ा की डो बना कर रखूँगी, ज़्यादा बना लूँगी क्योंकि बच्चों ने भी आना, मेरी बहन ने, तो वो जो है ना वो बच्चे भी खा लेंगे। तो यहाँ पर अभी मैंने तीन जो है वो कप मैदा लिया है और इससे जो है तकरीबन दो मीडियम, दो लार्ज साइज़ पिज़्ज़ा बन जाएंगे, बल्कि तीन मीडियम साइज़ भी बन जाएंगे क्योंकि मैंने बाद में बनाया था। अच्छा, फिर इसमें मैंने थोड़ा सा मैदा बाद में और भी डाल दिया था, मुझे कम लग रहा था। इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। मैंने वन टीस्पून नमक डाला है, वन से और one two tablespoon two teaspoon मैंने इसमें शुगर डाली है। साथ मैंने इसमें अगर आपके गर्मियां हैं तो आप थोड़ी सी ये यीस्ट कम डाल दीजिएगा और अगर सर्दियां हैं तो थोड़ी ज़्यादा डाल दीजिएगा। अभी मैंने इसमें one and half teaspoon yeast डाली है, जिससे ये जो है ना राइज़ होगी डो। अच्छा, पिछले एक वीडियो में ना एक आ, किसी ने कमेंट किया था, मैंने पिज़्ज़ा बनाया तो मैंने बोला था यीस्ट, तो वो समझ नहीं आई उनको क्या कह रहे हैं। मैं इसलिए यहाँ पर ऊपर लिख देती हूँ कि मैं क्या वर्ड बोल रही हूँ, यीस्ट बोल रही हूँ, जिससे ये राइज़ होती है और ये आपको डो राइज़ होगी, ठीक है। ये आपको किसी भी स्टोर से मिल जाती है। बेकिंग में ये डो राइज़ करने के लिए यही चीज़ यूज़ होती है, यीस्ट ही। उसके बाद इसमें मैंने ऑयल डाला है और इसको हम जो है नीड करके रख देंगे। साथ हम इसकी पिज़्ज़ा की टॉपिंग रेडी कर रही हूँ। पिज़्ज़ा की टॉपिंग में यहाँ मैंने चिकन टिक्का पिज़्ज़ा बनाना है। टिक्का, इसमें मैंने टिक्का मसाला डाला है, चिकन में थोड़ा सा ऑयल डाला है और जो वेजिटेबल्स हैं ना वो मैंने इसी के अंदर ही डाल दी हैं, प्याज और शिमला मिर्च वो मैंने इसी के अंदर ही डाल दी है, यहाँ पर देखें। तो यहाँ अब उसके बाद हम इसकी टॉपिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम पिज़्ज़ा सॉस यूज़ करेंगे। वो मैंने पिज़्ज़ा सॉस बाज़ार की ली है, नीचे हमने इसकी बेस बनाई हुई जो मैदा हमने बनाया था। उसके बाद पिज़्ज़ा सॉस, फिर उसके बाद चिकन और लास्ट में हम इसके ऊपर टॉपिंग कर देंगे, टॉपिंग कह रही हूँ सॉरी, ये कर देंगे, चीज़ डाल देंगे। तो बस ये आज का व्लॉग जो है ना वो मुझसे ज़्यादा नहीं बन सका, फिर मैं बिज़ी हो गई थी तो मैं मज़ीद वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकी। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ मॉर्निंग रूटीन शेयर करूँगी। अपना ख्याल रखिएगा, मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।